नमस्कार दोस्तों, साइलेंट Knowledge चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम House Numerology के बारे में कुछ जानेंगे। सबसे पहले जो ज़रूरी बात है वो ये है कि नुक्कड़ वाला, कोने वाला मकान नहीं लेना चाहिए, क्योंकि गली के चौराहे नुक्कड़ वाले मकानों का संबंध सीधा राहु और केतु से होता है, जो कि पापी ग्रह हैं। ऐसे घरों में परेशानियां रहती हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार की हो। ऐसे घर वाले तंत्र मंत्र, वहम, ऊपरी बाधाओं, टोने टोटकों आदि चीज़ों में फंसे रहते हैं और इन पर ऐसी चीज़ों का बुरा असर भी जल्दी से हो जाता है। और राहु और केतु एक ही राक्षस के दो भाग हैं जो अलग-अलग हैं, इसलिए ये दोनों खुद पीड़ा में हैं, कष्ट में हैं, तो ये दूसरों को क्या सुख देंगे। राहु बाहरी तौर पर पीड़ित करता है कि दुनिया से, संसार से, भौतिक वस्तुओं से तालमेल कैसे बैठाएं, और केतु अंदर से दुखी करता है कि दिल की बात पूरी क्यों नहीं हो रही है। दूसरी बात यह है कि पहला और अंतिम मकान एग्जॉस्ट का काम करता है। एग्जॉस्ट का मतलब है खर्च होना, बह जाना, बदल जाना, डिस्पोज हो जाना, कट जाना। मतलब एक शब्द में कहूँ तो नुकसान हो जाने का कार्य करता है। इसकी एक और भी वजह होती है कि चौराहे में लोग किए कराए तंत्र मंत्र, जादू टोने आदि की चीज़ों को फेंकते हैं, उसके कारण भी नेगेटिव एनर्जी आसपास फैल जाती है, उसका भी बुरा प्रभाव पड़ता है। तभी तो ज़्यादा लड़ाइयाँ, झगड़े, पथराव चौराहों में ज़्यादा होता है और राहु केतु का प्रभाव ज़्यादा होने से लड़ाई और ज़्यादा फैल जाती है, बढ़ जाती है। और चौराहा रोष प्रदर्शन की जगह होती है, इसलिए वहाँ पर लोग जल्दी इकट्ठे हो जाते हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ऐसे मकान सही नहीं होते तो क्या ये मकान नहीं बनाने चाहिए, नहीं खरीदने चाहिए? तो इसका जवाब ये है कि अगर आपका नुक्कड़ वाला, कोने वाला मकान है और उसकी दिशा नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट और पूर्व है तो वो सही है। और इससे भी अच्छी पॉजिटिव बात ये होगी कि आपके मकान में दुकान वगैरह, शॉप वगैरह होनी चाहिए, जिससे वह मकान पहले दुकान कहलाए, बाद में मकान, या नीचे दुकान हो और ऊपर मकान हो, ये भी अच्छा रहेगा। तो ये था आज का वीडियो। अगली वीडियो में हम जानेंगे घर का नंबर अंक क्या होना चाहिए और, और गली में से कितने नंबर का मकान और कौन सी दिशा वाला मकान हमें लेना चाहिए, क्योंकि घर ज़िंदगी में एक बार बनता है, बाकी तो सभी मकान होते हैं। और कोई भी दर्शक किसी भी समस्या से जूझ रहा है तो समाधान के लिए आप हमसे अपनी Date of birth की प्रेडिक्शन करवा सकते हैं। ऊपर लिखे WhatsApp नंबर के साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। प्रेडिक्शन पेड है।
तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे हमारे वीडियो आप तक सीधे पहुंच सकें। आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।